नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों के अपने YouTube channel VNKD study portal में। आज हम लोग इस वीडियो में This का प्रयोग पढ़ेंगे, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका परिभाषा देख लेते हैं, यानी कि डिफिनीशन देख लेते हैं This का प्रयोग कहाँ किया जाता है। तो देखिए, This का जो प्रयोग किया जाता है पास या नज़दीक की एक वस्तु के लिए किया जाता है। ध्यान से समझिए परिभाषा को, यदि आप लोग इसे समझ गए तो This का प्रयोग आप लोग समझ जाएंगे। तो देखिए, This का जो प्रयोग किया जाता है वह पास या नज़दीक, यानी देखिए पास या नज़दीक की वह भी एक वस्तु के लिए किया जाता है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आपको दो बिल्लियाँ दिखाई दे रही होंगी। देखिए यह बिल्ली कहाँ पर है, देखिए यह नज़दीक है यानी पास दिखाई दे रही है, और यह बिल्ली दूर दिखाई दे रही है। देखिए यह भी बिल्ली एक है, यह भी बिल्ली एक है, इन दोनों अकेली अकेली बिल्लियां हैं। तो देखिए This का जो प्रयोग किया जाता है वह पास की एक वस्तु के लिए, देखिए बिल्ली है ना या नज़दीक है तो इसी के लिए करेंगे हम लोग। तो This का प्रयोग कहाँ करेंगे, पास या नज़दीक की एक वस्तु के लिए, वह भी एक ही वस्तु के लिए, और वस्तु कहाँ पर हो, हम लोगों के नज़दीक या पास ही हो, वहीं पर This का प्रयोग किया जाता है। जैसे बिल्ली आप लोग देख सकते हैं, तो यह बिल्ली नज़दीक है तो इसके लिए हम लोग This का प्रयोग करेंगे, या दूर है तो इसके लिए दैट लगाएंगे। लेकिन हम लोग इस वीडियो में This का प्रयोग पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर बिल्ली के लिए या नज़दीक है ना तो इसके लिए This लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको समझ लीजिए। देखिए This, This मीन्स होता है यह, याद रखिएगा T H I S this, this means होता है यह। और देखिए I S is, is means होता है है। और देखिए अ, अ मीन्स होता है एक। देखिए ए या अ कोई लोग पढ़ते हैं तो देखिए ए, अ मीन्स क्या होता है, एक होता है। तो This मीन्स क्या होता है, यह होता है। इज मीन्स क्या होता है, है होता है। ए मीन्स क्या होता है, एक होता है। तो एक बार और देख लीजिए परिभाषा क्या है, This का प्रयोग कहाँ पढ़ेंगे। तो देखिए This का प्रयोग जो आप लोग करेंगे वह पास या नज़दीक की, कहाँ पर, पास या नज़दीक की, वह भी केवल एक वस्तु नहीं। देखिए वस्तुओं की संख्या एक से नहीं होना चाहिए, वस्तु पास भी हो और केवल एक ही हो तभी हम लोग This का प्रयोग करेंगे। और This मीन्स यह, इज मीन्स है, ए मीन्स क्या होता है, एक होता है। अब चलिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए आप लोग यहाँ पर लिखा है कि यह एक आम है। क्या लिखा है, यह एक आम है। तो यह का अंग्रेजी क्या लिखेंगे यहाँ पर, यह का क्या लिखेंगे आप लोग, This लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, यहाँ पर आप लोग लिखेंगे This. क्या लिखेंगे, This. अब इसके बाद क्या लिखेंगे आप लोग, है। क्या लिखेंगे, है का, तो This इज. अब देखिए एक, एक का क्या लिखेंगे यहाँ पर, देखिए अ लिखेंगे यानी ए, This इज ए. अब देखिए क्या है, आम है ना, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, मैंगो। क्या लिखेंगे, mango. This is a mango, यानी कि यह एक आम है। देखिए फुल स्टॉप वगैरह मत भूलिएगा। तो यह एक आम है, क्या हो जाएगा, This इज ए मैंगो. इसी प्रकार यदि हम लोग दूसरा देखेंगे, यहाँ पर लिखा है कि यह एक पेड़ है। क्या लिखा है, यह एक पेड़ है। तो क्या लिखेंगे इसको, यह एक पेड़ है, यही लिखेंगे आप क्या, This. फिर इसका तुरंत क्या लगाएंगे, इज.
फिर क्या लगाएंगे? ए। अब इसके बाद पेड़, पेड़ का क्या होगा? ट्री। तो क्या होगा? This is a tree, यह एक पेड़ है। अगला हम सब देखते हैं। देखिए अगला यहाँ पर है, दिया है कि यह एक कलम है। तो देखिए क्या लिखा है, यह एक कलम है। तो यह भी आसान है, अब आप लोग कर लेंगे। क्या होगा इसका? This, फिर आगे देखिए is a pen, क्या होगा? This is a pen. तो यह एक कलम है, This is a pen. अब देखिए चौथा एग्जाम्पल जो आपको दिया है, इसको आप लोग जरा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है कि यह एक अंडा है। क्या लिखा है? यह एक अंडा है। तो इसको आप लोग क्या बनाएंगे? यहाँ पर तक आइए आप लोग, This is. अब देखिए यहाँ पर ए नहीं लगेगा, यहाँ पर क्या लगेगा? एन लगेगा। यहाँ पर ए न लगकर क्या लगेगा? एन लगेगा। क्या होगा? This is an egg, यानी कि यह एक अंडा है। अब देखिए यहाँ पर एन क्यों लगा, इसे आप लोग समझ लीजिए। देखिए हम यहीं पर बगल में एक चार्ट बनाए हैं, यानी देखिए यह जो है इंग्लिश का अल्फ़ाबेट है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को वावेल्स दिखाई दे रहा होगा ए ई आई ओ यू, और एक साइड आपको यहाँ पर देखिए कॉन्सोनेंट दिखाई दे रहा है, यानी कॉन्सोनेंट्स दिखाई दे रहे हैं B C D F G, फिर देखिए H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. तो यहाँ पर ध्यान से हम नीचे देखिए, यदि यहाँ पर देखिए कोई भी वर्ड हो, जैसे यहाँ पर मान लीजिए हम यहाँ पर लिखे हैं एप्पल, क्या लिख रहे हैं? एप्पल। देखिए किसी भी वर्ड का यदि पहला लेटर जो हो यदि वावेल से शुरू हो, यानी कि देखिए ए जो है यहाँ पर आ रहा है ना इसमें वावेल्स में, तो देखिए ए से या ई से या आई से या ओ से या यू से, जब किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर वावेल से शुरू होता है तो उसके पहले ए न लगकर एन लगता है। और देखिए यदि कॉन्सोनेंट से शुरू होता है, जैसे यहाँ पर देखिए हम लिखे हैं बॉय, और देखिए यहाँ पर बी, बी क्या है? देखिए बी तो वावेल है नहीं, बी क्या है? कॉन्सोनेंट है, तो इसके पहले क्या लगाएंगे? ए लगाएंगे, और इसके पहले क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। यदि किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर वावेल से स्टार्ट होगा तो क्या लगाएंगे? उसके पहले एन लगाएंगे, और किसी भी वर्ड का यदि फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट से शुरू होगा तो उसके पहले क्या लगाएंगे? ए लगाएंगे। तो यही इसका नियम होता है। वही हम लगाए हैं कि यह एक अंडा है, क्या हो जाएगा? This is an. An क्यों लगाए हैं? क्योंकि ई जो है यह क्या है? यह वावेल्स है। यहाँ पर देखिए ई आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इसलिए हम क्या लगा दिए हैं? एन लगा दिए हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं यह एक कलम है, तो This is a pen. यहाँ पर पी क्या है? देखिए पी जो है वावेल नहीं है, यह क्या है? कॉन्सोनेंट है, इसलिए इसके पहले हम क्या लगा दिए हैं? ए लगा दिया है। अब इसी प्रकार पांचवा क्या हो जाएगा? यह एक हाथी है, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे? लिखेंगे कि This इज. अब देखिए हम लोग ए नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि एलिफेंट मीन्स क्या होता है? हाथी होता है। तो This is यहाँ पर क्या हो जाएगा? An, an elephant, E L E P H A N T. तो क्या होगा? This is an elephant. तो देख सकते हैं आप लोग, यदि किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर वावेल शुरू होता है उसके पहले एन लगाया जाता है, और किसी भी वर्ड का यदि फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट शुरू होता है उसके पहले ए लगाया जाता है। लेकिन देखिए इसे भी लगाने के कुछ तरीके हैं जिसे मैं अगले वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इतना याद रखिएगा आप लोग कि किसी भी वर्ड का यदि फर्स्ट लेटर वावेल से शुरू होता है तो हम लोग उसके पहले एन लगाते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोगों को This का प्रयोग समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, Share कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए और वीडियो बना सकूं। अब देखिए हम लोग जो अगला पढ़ेंगे, हम लोग दैट का प्रयोग पढ़ेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को This का प्रयोग समझ में आ गया होगा, This का प्रयोग कहाँ करेंगे और साथ में ए या एन का प्रयोग कहाँ पर करेंगे। तो मिलते हैं अब दैट के प्रयोग में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।